Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd 3RD SEMESTER। आप चाहे लखनऊ यूनिवर्सिटी से देख रहे हो या फिर आप कानपुर यूनिवर्सिटी से देख रहे हो, जो आपका सब्जेक्ट है Guidance & Counselling यानी कि निर्देशन एवं परामर्श का, दोनों में कॉमन सब्जेक्ट है, सेम सिलेबस है, सेम टॉपिक्स हैं। ओके, इसके हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइव क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। कानपुर यूनिवर्सिटी में एग्जाम डेट आने वाली है और लखनऊ का एग्जाम लगा हुआ है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको हम लोग समझते हैं। सभी क्वेश्चंस आपके जो 2023 में पूछे गए क्वेश्चंस हैं वही रहेंगे, ठीक है। 2023 में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये भी जो है कि 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है। इस तरीके से जो क्वेश्चन आपके 2023 में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। 2023 में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। पांच क्वेश्चन आएंगे, पांचों क्वेश्चन आपके 2023 के रहेंगे। निर्देशन की प्रकृति 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, यहाँ पे 2019 में भी रिपीटेड है। एंड उसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा शैक्षिक और व्यावसायिक निर्देशन में अंतर है, जो कि 2023 में पूछा गया क्वेश्चन है, जो इससे पहले एग्जाम हुआ है। तो इस तरीके से आपकी आपकी जो क्लास है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आइए समझते हैं निर्देशन। हालांकि मैं कई बार आपको बता चुका हूं, समझा चुका हूं, इसके माध्यम से हम लोग बस रिवाइज करेंगे फटाफट। आपसे क्वेश्चन की लैंग्वेज कुछ भी हो सकती है, आंसर एक ही होता है। निर्देशन का अर्थ क्या होता है? देखिए, निर्देशन को इंग्लिश में गाइडेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? गाइडेंस। ओके, गाइडेंस का मतलब होता है किसी को गाइड करना, किसी को सही रास्ता दिखाना। जैसे कुछ लोगों को आपने कहते हुए कहते हुए सुना होगा कि यार हमें कोई उस टाइम पे गाइड करने वाला नहीं था, नहीं तो आज हम कुछ और होते। बात सही है, यदि आपको सही समय पर सही निर्देशन मिल जाता है, सही गाइडेंस मिल जाता है, तो आपके जीवन में कुछ और ही बदलाव आ जाएंगे। लेकिन वही गाइडेंस अगर हमको सही समय पर नहीं मिल पाता है तो फिर हम वो चीज़ें हासिल नहीं कर पाते जो हम चाहते हैं। निर्देशन का अर्थ होता है पथ प्रदर्शन करना, किसी को रास्ता दिखाना, ठीक है। जैसे मंजिल यहाँ है, इस मंजिल तक पहुँचना ये चाहता है, लेकिन इसको इस मंजिल का रास्ता नहीं पता है, तो आपने क्या किया, उसका ये पथ प्रदर्शन कर दिया, आपने उसको रास्ता बता दिया कि भैया इस रास्ते से ऐसे ऐसे होकर के जाओगे तो तुम यहाँ पहुँच जाओगे। हम आपको बताते हैं कॉपी ऐसे लिखिएगा, लॉन्ग क्वेश्चन ऐसे लिखिएगा, हेडिंग ऐसे डालिएगा, है ना, लाइन कितनी खींचनी है, आफ्टर एवरी क्वेश्चन लाइन खींचनी है आपको, ये सब चीज़ें, ये हम आपको रास्ता बताते हैं कि इस तरीके से आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो। ये हम आपको क्या कर रहे हैं, निर्देशित कर रहे हैं, हम आपको संकेत दे रहे हैं कि अच्छे नंबर लाने के ये संकेत हैं। यह एक व्यक्तिगत काम है जो किसी व्यक्ति को उसकी समस्याओं के समाधान के लिए दिया जाता है। निर्देशन क्या है, एक पर्सनल काम कह सकते हैं, जो व्यक्ति को उसकी समस्याओं के समाधान के लिए, जो व्यक्ति प्रॉब्लम्स में फंसा हुआ है वो उससे कैसे निकले, क्या करे, ठीक है, उसके लिए दिया जाता है ये।
यह ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अनुभवी व्यक्ति अनुभवहीन प्राणी को निर्देशित करता है। अब जैसे यहाँ पे बात कर लीजिए, हम यहाँ पे कौन हैं? हम अनुभवी हैं, ठीक है, और आप कौन हैं? अनुभवहीन हैं। अभी आपको उतना एक्सपीरियंस नहीं है B.Ed को लेकर के, है ना। हम क्या हैं, B.Ed कर चुके हैं, चार छः साल से B.Ed पढ़ा रहे हैं, तो हम यहाँ पे अनुभवी व्यक्ति हो गए। तो यहाँ पे जो अनुभवी व्यक्ति होता है वो अनुभवहीन प्राणी को गाइड करता है, अर्थात किसी व्यक्ति की रुचि, योग्यता और क्षमता को ध्यान में रखते हुए उसके बेस पे पथ प्रदर्शन करना ही निर्देशन कहलाता है। हमें पता है कि आपकी योग्यता क्या है, B.Ed है, आपकी क्षमता कितनी है, आपका इंटरेस्ट किसमें है, है ना, आपके जो सब्जेक्ट है उनमें आपका जाहिर सी बात है इंटरेस्ट है, तो इस तरीके से हम आपको उसी के आधार पर गाइड करते हैं। तो विभिन्न शिक्षा शास्त्रियों ने निर्देशन को तीन अर्थों में लिया है। एक तो व्यापक अर्थ में किसी भी व्यक्ति को सेवा के रूप में जो दी गई सहायता है वो भी निर्देशन है। विशिष्ट अर्थ में निर्देशन जो है वो सेवा के रूप में, फिर शिक्षा की उपक्रिया के रूप में इसको लिया जाता है। ओके, तो अब इसकी जो परिभाषाएं हैं, दो से तीन परिभाषाएं आप जरूर रट लेंगे। जॉन्स कहते हैं कि निर्देशन किसी के द्वारा दी जाने वाली व्यक्तिगत सहायता है जो व्यक्ति को दिशा चुनने, सही डायरेक्शन में जाने, जाने के लिए जीवन की समस्याओं का समाधान करने में हेल्प करती है। प्रॉक्टर के अकॉर्डिंग निर्देशन एक सेवा है जो व्यक्ति को स्कूल या उसके बाहर के वातावरण में एडजस्ट करने के लिए दी जाती है। यानी कि हो सकता है बालक स्कूल में एडजस्ट ना कर पा रहा हो, है ना, या जो बाहर का एटमॉस्फेयर है, समाज का एटमॉस्फेयर, उसमें एडजस्ट ना कर पा रहा हो, तो वहाँ पे हम उसको गाइड करते हैं कि तुम इस तरीके से रहोगे, इस तरीके से लोगों से व्यवहार करोगे तो डेफिनेटली तुम, अ, लोगों के साथ रह पाओगे। अ, हस्बैंड कहते हैं निर्देशन व्यक्ति को भावी जीवन के लिए तैयार करता है, आने वाले समय के लिए तैयार करता है और समाज के साथ एडजस्ट करने में भी उसकी हेल्प करता है। अब यहाँ से बात करेंगे हम निर्देशन की कुछ प्रमुख विशेषताएं होती हैं। निर्देशन की विशेषताएं क्या हैं, समझिए पॉइंट को। पहली तो विशेषता ये है, निर्देशन व्यक्ति को अपने वातावरण के साथ समायोजित करने में सहायता प्रदान करता है। ये व्यक्ति को अपने आप को दूसरे से और परिस्थितियों से सामंजस्य स्थापित करने में हेल्प करता है। आपकी जिस तरीके से, जिस तरीके की सर्कमस्टांसेस हैं, हो सकता है आपकी परिस्थितियां बहुत कॉम्प्लिकेटेड हों और उन कॉम्प्लिकेटेड परिस्थितियों में आप अपने आप को एडजस्ट ना कर पा रहे हो, उनके नीचे दबे जा रहे हो आप, है ना। आप आ, क्या कहते हैं उसको, आ, जिसे कहते हैं कि डिप्रेशन में जाना, है ना। तो हो सकता है कि आपकी ऐसी कंडीशन हो गई हो कि आप डिप्रेशन में जा रहे हो, आप उसके साथ एडजस्ट, आप उसके साथ एडजस्ट ना कर पा रहे हो ठीक कंडीशन के साथ में, तो वहाँ पे जो आपको गाइडेंस दिया जाता है कि देखिए आप इस तरीके से इस परिस्थिति से बाहर आ सकते हैं, इस समस्या से बच सकते हैं। निर्देशन वो प्रक्रिया है जो व्यक्तियों को उचित अवसर के लिए उचित स्थान और उचित समय पर उचित ढंग से सहायता करती है। यदि गाइडेंस आपको दिया गया लेकिन अगर वो उचित समय पर नहीं दिया गया तो वो गाइडेंस किसी काम का नहीं है। ओके, उचित ढंग से नहीं दिया गया तब भी किसी काम का नहीं है, सही जगह पे नहीं दिया गया तब भी किसी काम का नहीं है। तो ये सब चीज़ें बहुत आवश्यक हैं।
निर्देशन व्यक्ति और समाज की भलाई के लिए विशिष्ट और सामान्य सेवा प्रदान करता है। इसका जो संबंध है वो जीवन से होता है। जीवन में निर्देशन औपचारिक और अनौपचारिक रूप से योगदान देता है। यह व्यक्ति और समाज दोनों को लाभ पहुंचाता है। निर्देशन के द्वारा व्यक्ति को, व्यक्ति का संतुलित विकास होता है। इसका उद्देश्य लोगों को जीवन के लक्ष्य और उद्देश्य को भलीभांति समझाना है, है ना। कई लोग अपने बिना लक्ष्य निर्धारित किए, बिना उद्देश्य के काम को करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। ओके, तो वहाँ पे आप किसी भी काम को करने से पहले उसके लक्ष्य निर्धारित होने चाहिए, उसका उद्देश्य निर्धारित होना चाहिए और उनकी पूर्ति के योग्य भी आ, हमें उसी तरीके का काम होना करना चाहिए जिस तरीके से हम उसको पूरा कर पाएँ, अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर पाएँ। निर्देशन हमारा ध्यान व्यक्ति पर केंद्रित करता है। निर्देशन व्यक्ति के दृष्टिकोणों और उनके बाद के व्यवहार को प्रभावित करने के उद्देश्य से स्थापित आपसी संबंधों की एक प्रक्रिया है। इसके द्वारा व्यक्ति में अपनी समस्याओं में स्वयं निर्देशन की क्षमता का विकास किया जाता है। यह प्रक्रिया व्यक्ति केंद्रित होती है। कहने का मतलब है जब हम किसी को गाइड कर रहे होते हैं तो पूरी तरीके से हम उस पर केंद्रित हो जाते हैं। ओके, और फिर उसको इस योग्य भी बनाते हैं कि इन फ्यूचर उसको जो प्रॉब्लम आए वो अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन खुद निकाल ले। निर्देशन मनुष्य को भावी जीवन के लिए तैयार करता है और यह एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, जीवन में कभी नहीं रुकती। पहले आप स्कूल कॉलेजेस में हैं तो स्कूल कॉलेजेस से रिलेटेड आपको निर्देशन चाहिए, आपको सब्जेक्ट कौन से चुनने हैं उससे संबंधित आपको निर्देशन चाहिए। फिर जब आप जो है उसके बाद गृहस्थ जीवन में जाते हैं वहाँ पे आपको निर्देशन चाहिए, आप व्यवसाय करते हैं उससे रिलेटेड निर्देशन चाहिए। इन फ्यूचर मतलब जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, जीवन भर आपको निर्देशन चाहिए चाहिए। निर्देशन व्यक्ति की रुचि, क्षमता, योग्यता के आधार पर ही दिया जाता है, उसकी रुचि, क्योंकि हम देखिए हर एक व्यक्ति एक हर एक व्यक्ति एक दूसरे से अलग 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 है, है ना। हमारी सोच, विचारधारा, योग्यता, क्षमता अलग है, आपकी सोच, विचारधारा, योग्यता, क्षमता अलग है, ठीक है। हम किसी चीज़ को अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, आप उसको अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। तो हर व्यक्ति की योग्यता, क्षमता सब अलग अलग है, रुचि अलग है, उसी के आधार पर निर्देशन दिया जा सकता है। एक ही गाइडेंस सबको नहीं दिया जा सकता। एक ही, हम ये भी नहीं कह सकते यही व्यवसाय तुम सारे कर सकते हो, नहीं हो सकता है कोई उस व्यवसाय में बहुत माहिर हो, दूसरे से बिल्कुल ना हो। निर्देशन मनुष्य को आत्म विकास की ओर अग्रसर करता है, इससे उसका सेल्फ डेवलपमेंट होता है। निर्देशन एक सामान्यीकृत और विशेष प्रक्रिया होती है, ठीक है।
तो इस तरीके से कहा जा सकता है कि निर्देशन जो है वो जीवन के लक्ष्य निश्चित करने में, सामंजस्य स्थापित करने में, सभी तरह की समस्याओं को सुलझाने में हेल्प करता है। यह एक प्रकार की निजी सहायता है जो व्यक्ति के द्वारा दूसरे व्यक्ति को दी जाती है। आई बात समझ में? ठीक है, तो इस तरीके से हमने ये समझा कि निर्देशन की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। ओके, अब देखिए, अगर मैं आपको बात करूं, जैसे इसकी जो परिभाषाएं हैं, इनके अंदर जो मैटर लिखा है वो आपको रटना नहीं है, आपको सिर्फ हेडिंग्स इसकी पढ़नी है। ये जो हेडिंग्स हैं इनको पढ़ करके, ठीक है, और फिर इतना सिर्फ इतना इतना आप जो है अपनी कॉपी में लिखने का प्रयास कीजिए, या जो शॉर्ट नोट्स बनाइए उनमें इनको लिखने का प्रयास कीजिए। सिर्फ इतना ध्यान रहेगा तो इसी से रिलेटेड दो तीन लाइनें आप उसमें आगे भी लिख देंगे। ओके, अब आगे बढ़ेंगे। देखिए, निर्देशन का विषय क्षेत्र की अगर बात करें, देखिए निर्देशन का जो विषय, अच्छा आपको बताने आप भूल गए डियर फ्रेंड, हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको कंप्लीट नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं जो हमारे द्वारा तैयार किए गए हैं, जिसमें आपको फुल टॉपिक वाइज कंटेंट मिल जाता है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिल जाते हैं, आपको long and short question answer मिल जाते हैं। जितना कंटेंट आपको दिया जाता है उससे बाहर PAPER नहीं आएगा और आपको बाहर से कुछ खरीदने की आवश्यकता, पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं रहती है। उसके लिए क्या करें, उसके लिए आप हमें इस नंबर पे 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। निर्देशन का जो विषय क्षेत्र है बहुत व्यापक है। इसके अध्ययन क्षेत्र में शैक्षिक, व्यक्तिगत, शैक्षिक, व्यक्तिगत, सामाजिक, स्वास्थ्य, व्यावसायिक निर्देशन आता है। जैसे जो व्यक्तिगत निर्देशन है इसका संबंध उन व्यक्तिगत कठिनाइयों से है जिनका अनुभव छात्र अपने अनुभव काल में करते हैं, अपने जीवन काल में करते हैं। इस निर्देशन के अंतर्गत छात्रों को अध्ययन में और व्यक्तित्व संबंधी समस्याओं का समाधान करने में व्यक्तिगत रूप से जो है गाइड किया जाता है, पर्सनली उनको गाइड किया जाता है। छात्रों को अपने वातावरण से एडजस्ट करने में व्यक्तिगत रूप से रास्ता दिखाना व्यक्तिगत निर्देशन का लक्ष्य होता है। फिर है सामाजिक निर्देशन। इसके अंतर्गत छात्रों को समाज और नागरिकता से संबंधित बातों का निर्देशन दिया जाता है। आप जो है समाज के साथ कैसे रह सकते हैं, ठीक है, समाज के लोगों के साथ आपको कैसा व्यवहार करना चाहिए, आप अच्छे नागरिक कैसे बन सकते हैं, सामाजिक व्यवहार के बारे में उनको जानकारी दी जाती है, प्रशिक्षण दिया जाता है, नागरिकता के संबंध में परामर्श देना, आप नागरिकता के नागरिक के तौर पर आपके क्या अधिकार हैं, क्या कर्तव्य हैं, किन कर्तव्यों का आपको पालन करना है, सामाजिक कार्यक्रमों का आयोजन कैसे करना है, छात्रों को भावी जीवन से संबंधित ज्ञान दे करके उनको सुयोग्य नागरिक बनाने में सामाजिक निर्देशन का बहुत बड़ा हाथ होता है। फिर है आपका शैक्षिक निर्देशन। ये क्या होता है, इसमें यह होता है कि शिक्षा संबंधी निर्देशन दिया जाता है। इसके द्वारा छात्रों को विद्यालय में प्रवेश के समय उचित मार्गदर्शन देना, अध्ययन के लिए अच्छी बातें बताना, कैसे आप अच्छा पढ़ाई कर सकते हैं, शिक्षा की योजना बनाना सिखाना कि किस तरीके से आप अपना टाइम टेबल फिक्स कर, कर सकते हैं, किस तरीके से आप अपना रूटीन बना सकते हैं, अध्ययन की जो उचित विधियां हैं वो बताना, आप कौन-कौन से मेथड से अपनी पढ़ाई बेहतर कर सकते हो, पुस्तक लाइब्रेरी का यूज़ कैसे करना है, लैब का यूज़ कैसे करना है, ठीक है। जो व्यावसायिक निर्देशन होता है इसमें व्यवसाय से संबंधित जानकारी दी जाती है, किस व्यवसाय में आपको कितना लाभ हो सकता है कित-, और उसकी क्या-क्या हानियां हैं, ठीक है। स्वास्थ्य संबंधी निर्देशन, इसके अंतर्गत छात्रों को उनके परिवार और समाज के स्वास्थ्य और सुरक्षा से संबंधित ज्ञान दिया जाता है। वो कैसे अपने परिवार को, अपने समाज को सुरक्षित रख सकते हैं, उनको स्वस्थ रख सकते हैं, ओके। और छात्रों को स्वस्थ जीवन व्यतीत करने के लिए सही आदतों का परामर्श देना कि आपकी हैबिट्स अच्छी होनी चाहिए, समय पर उठना, समय पर नाश्ता करना, समय पर खाना, समय पर सोना, है ना, और प्रॉपर नींद लेना। प्राथमिक उपचार की सूचना कि अगर कोई प्रॉब्लम हो जाए तो प्राथमिक उपचार, अगर डॉक्टर तक आप नहीं पहुंच पा रहे तो उसका प्राथमिक उपचार क्या है। घरेलू जीवन संबंधी निर्देशन, आजकल घरेलू जीवन जो है वो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। लोग जो है पहले जो है पचास पचास लोगों का परिवार एक छत के नीचे रहता था, आज चार लोगों का परिवार एक छत के नीचे नहीं रह पा रहा है। ये क्या है, बहुत बड़ी समस्या है। इससे घर टूट रहे हैं, बिखर रहे हैं, शादी होती नहीं कि जो है तलाक की कहानी आ जाती है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए, पूरे परिवार के साथ रहने के लिए घरेलू जीवन से संबंधित निर्देशन दिया जाता है कि कैसे आप एक सुखमय जीवन अपने परिवार के साथ बिता सकते हो। अवकाश और मनोरंजन संबंधी निर्देशन, जो आपके पास खाली समय है उसको कैसे आप यूज करें, ठीक है। आपके पास छुट्टियां हैं, जैसे जो गृहिणियां हैं उनके पास आ, कुछ घर का काम करने के बाद भी कुछ समय बच जाता है, या जो रिटायर होने के बाद भी उनके पास जो समय खाली रहता है तो उसको कैसे यूज़ किया जाए, ठीक है। लिंग संबंधी निर्देशन, वर्तमान समय में यौन शिक्षा की मांग काफ़ी बढ़ती जा रही है। अपनी आयु के अनुकूल सभी व्यक्ति यौन संबंधों की जानकारी प्राप्त करने के लिए उत्सुक रहते हैं। चलचित्रों, सस्ते साहित्य, अपने मित्रों से यौन संबंधी जानकारी प्राप्त करके कई बार युवक और युवतियां बेचारे पथभ्रष्ट हो जाते हैं, जिससे वो संकट में फंस जाते हैं। लिंग संबंधी उचित निर्देशन के द्वारा ही उनका सही मार्गदर्शन किया जा सकता है। नागरिकता संबंधी निर्देशन, ठीक है, इसके अंतर्गत छात्रों को समाज और नागरिकता से संबंधित बातों का निर्देशन दिया जाता है। आध्यात्मिक निर्देशन, आध्यात्मिक निर्देशन में ये होता है कि इसमें हम बालक को अध्यात्म से रिलेटेड जो है गाइडेंस देते हैं, कैसे आप जो है तनाव अशांति से बच सकते हैं और सुख की प्राप्ति कर सकते हैं, क्योंकि सच्चे सुख की प्राप्ति के लिए आध्यात्मिकता का ज्ञान आवश्यक है, कैसे आप ईश्वर से कनेक्ट हो सकते हैं।
नैतिक और धार्मिक निर्देशन, औद्योगिक और वैज्ञानिक परिवर्तनों का प्रभाव देश के नैतिक मूल्यों और धार्मिक स्तर भी पर भी पड़ रहा है। देश में भ्रष्टाचार, व्यभिचार बढ़ता जा रहा है। निर्देशन के द्वारा बच्चों को इन बुराइयों से दूर रहने का परामर्श दिया जा सकता है। कैसे आप अपना नैतिक और आदर्श जीवन जी सकते हैं और धार्मिक जीवन अपना करके आप सुखमय जीवन को व्यतीत कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हुआ और ये फर्स्ट क्वेश्चन था, लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है। I hope आप इसको बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अगर आप इसी को मॉडल पेपर से खुद पढ़ते हैं देन आप इतना अच्छा नहीं समझ पाएंगे और थोड़ा बोर भी लगेगा आपको, बोरिंग सा फील होगा। अगला क्वेश्चन कहता है निर्देशन के मूल सिद्धांत कौन-कौन से हैं। 2023 में कानपुर में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। निर्देशन के प्रमुख सिद्धांत कौन-कौन से हैं, या इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डियर फ्रेंड, निर्देशन की प्रक्रिया बहुत विस्तृत, बहुत ब्रॉड प्रोसेस है। इस प्रक्रिया के सिद्धांतों की संख्या को निश्चित नहीं किया जा सकता कि कितने सिद्धांत हैं इसमें, 5 हैं, 7 हैं, 20 हैं, 25 हैं, नॉट फिक्स। इस प्रक्रिया को अत्यधिक लचीला माना गया है कि ये जो प्रोसेस है बहुत ही फ्लेक्सिबल है। यही कारण है कि इसके सिद्धांतों की संख्या में लगातार संकुचन संभव है। विभिन्न विद्वानों के अनुसार निर्देशन के बहुत सारे सिद्धांत होते हैं, इनकी संख्या भी, संख्या में भी भिन्नता आ जाती है। क्रो एंड क्रो ने निर्देशन के 14 सिद्धांत बताए हैं, लिफियर टैसल ने भी 14 बताए हैं, हम्फी ट्रैक्सलर ने 7 बताए हैं, जॉन्स ने 5 सिद्धांतों की व्याख्या की है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम किसी एक, अ, के अकॉर्डिंग सिद्धांत नहीं समझेंगे। ऐसे सिद्धांत जिनको ये सभी लोग मान्यता देते हैं वो कॉमन सिद्धांत हम लोग यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। और आपको भी वहाँ पे कॉमन तरीके से ही लिखना है, ये नहीं कि ये इनके अनुसार है, ये इनके अनुसार है। पहला सिद्धांत है निर्देशन सेवाएं प्रदान करते समय व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान में रखना। ये पहला सिद्धांत आपको ध्यान में रखना है कि जब भी आप किसी को गाइड कर रहे हों तो आपको उसकी जो व्यक्तिगत भिन्नता है वो ध्यान में रखनी है। यानी कि उस, अ, को देखिए, कोई भी दो व्यक्ति समान नहीं होते, चाहे वो भले ही जुड़वा हो, ठीक है, लेकिन समान नहीं होते, एक जैसे नहीं होते, उनमें भी अंतर होता है। तो आप बालक की रुचि, योग्यता, क्षमता, है ना, उसकी सोच, विचारधारा को ध्यान में रख करके ही गाइड करेंगे। सभी व्यक्तियों को औसत एवं सामान्य मानना। देखिए, हम्फी और ट्रैक्सलर के अकॉर्डिंग कहा गया है कि निर्देशन सेवाओं की व्यवस्था के दौरान अधिकतर व्यक्तियों को सामान्य मानना चाहिए कि मोस्टली जो लोग होते हैं वो एवरेज होते हैं। कुछ विशिष्ट व्यक्ति जो बौद्धिक या शारीरिक रूप से पिछड़े हों या जिनका संवेगात्मक विकास बहुत ही अपर्याप्त हो, विशेष निर्देशन की आवश्यकता महसूस करता है। उसे जो है कुछ विशेष टिप्पणी चाहिए होती है, उसे कुछ स्पेसिफिक गाइड चाहिए होता, चाहिए होता है। ऐसे व्यक्तियों के लिए विशेष सुविधाएं भी प्रदान की जा सकती हैं, ठीक है।
तो इस तरीके से सभी व्यक्तियों को आप औसत एवरेज मान सकते हैं, सामान्य मानना चाहिए। अगर कुछ विशेष व्यक्ति हैं तो उनको आप अलग से कुछ विशेष जानकारी दे सकते हैं, विशेष तरीके से उनको गाइड कर सकते हैं। जैसे मंद बुद्धि, अल्प बुद्धि, जड़ बुद्धि वाले जो बच्चे होते हैं, ठीक है, या जो जो प्रतिभाशाली हैं वो भी विशेष में आते हैं। निर्देशन सेवा में कार्य करने वाले व्यक्तियों को विशेष प्रशिक्षण दिया जाए। जो भी लोग गाइडेंस देने का काम कर रहे हैं उन वो वेल ट्रेंड होने चाहिए। गाइडेंस देने से पहले उनको पूरी तरीके से प्रशिक्षण देना चाहिए कि किस तरीके से आपको प्रशिक्षण देना है। अगर किसी जो जो वेल ट्रेंड नहीं है, अच्छे तरीके से जिसको प्रशिक्षण नहीं दिया गया है, तो वो बालक को अगर गाइड करेगा तो वो गाइड की जगह मिसगाइड कर देगा, ठीक है, उससे बच्चे का फ्यूचर खराब हो सकता है। इसलिए जो भी व्यक्ति गाइडेंस के लिए जा रहा है वो वेल ट्रेंड होना चाहिए। निर्देशन सेवाएं व्यक्ति के सर्वांगीण विकास की ओर ध्यान दें। जो भी आप बच्चे को गाइडेंस दे रहे हो उसमें आपको ध्यान रखना होगा कि इससे बालक का जो है शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, राजनैतिक, व्यावसायिक, सामाजिक हर तरीके का विकास होना चाहिए, सर्वांगीण विकास होना चाहिए। हम किसी एक पर्टिकुलर एरिया पर फोकस ना करें। निर्देशन व्यक्ति को अपनी समस्याओं में स्वयं निर्देशन करने की योग्यता विकसित करने में सहायता प्रदान करना है। अगर आप गाइडेंस के लिए जा रहे हैं, बालक को आप गाइड कर रहे हैं, तो उसको गाइडेंस करते समय इतना मजबूत बना दीजिए कि इन फ्यूचर जो उसको प्रॉब्लम हो उसको वो खुद गाइडेंस कर सके, उसका सॉल्यूशन वो खुद निकाल सके, ठीक है। जैसे लिखा है कि निर्देशन प्राप्त करने वाले व्यक्ति की हर प्रकार से सहायता की जानी चाहिए ताकि वो समस्याओं के प्रति अपनी सूझ, अपना विवेक और डिसीजन करने की योग्यता का विकास कर सके। इसके लिए व्यक्ति को अपनी परिस्थितियों को समझने, उनमें समायोजन करने और अपनी क्षमताओं से परिचित होने में निर्देशन सहायक सिद्ध होता है। व्यक्ति को धीरे-धीरे उत्तरदायित्वों को वहन करने में सहायता प्रदान करके निर्देशन उसे प्रौढ़ता की ओर ले जाता है और फिर व्यक्ति धीरे-धीरे समस्याओं के बारे में आत्मनिर्भरता एवं आत्मविश्वास विकसित कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा व्यक्ति के महत्व एवं प्रतिष्ठा की स्वीकृति। जो जिस भी व्यक्ति को आप गाइड कर रहे हैं उसका क्या महत्व है, उसकी क्या प्रतिष्ठा है, वो आपको स्वीकार करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे प्रत्येक व्यक्ति को अपनी शक्तियों, संभाव्यताओं और क्षमताओं के अनुरूप पूर्ण विकास तक ले जाना निर्देशन का लक्ष्य होता है। उसकी जो भी शक्तियाँ हैं, जो भी उसकी क्षमता है, उसके आधार पर उसको पूर्ण डेवलपमेंट की तरफ आप लेकर के जाइए, तभी समाज संगठित रूप से अधिकतम प्रगति कर सकता है। इस सिद्धांत से जुड़ा हुआ निर्देशन का एक दूसरा सिद्धांत है कि निर्देशन की सुविधा सभी को उपलब्ध हो, केवल कुछ विशेष आवश्यकता वाले व्यक्तियों के लिए नहीं होनी चाहिए। सामान्यतः व्यक्ति के जीवन में प्रगति के लिए और समस्याओं के समाधान के लिए भी निर्देशन उतना ही आवश्यक है जितना कि विशेष समस्या वाले व्यक्ति के लिए। निर्देशन कार्य में व्यक्ति को संपूर्ण व्यक्तित्व पर दृष्टि रखनी चाहिए। जैसा मैंने कहा कि देखिए, व्यक्ति की समस्याएं शैक्षिक, व्यावसायिक, व्यक्तिगत है ना, और सामाजिक, घरेलू बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो आपको संपूर्ण व्यक्तित्व पर फोकस करना है, उसके सभी क्षेत्रों पर फोकस करना है। निर्देशन प्रक्रिया से संबंधित विभिन्न कार्यकर्ताओं के कार्यों में सामंजस्य होना चाहिए। निर्देशन का जो गाइडेंस का जो प्रोसेस चल रहा है उसमें जितने भी कार्यकर्ता हैं उनके बीच में क्या होना चाहिए, सामंजस्य होना चाहिए। सभी एक दूसरे के विचारों को एक्सेप्ट करें और जो बेहतर हो उसे दूसरे तक पहुंचाना चाहिए। इसमें लिखा है कि आजकल निर्देशन प्रक्रिया व्यापक और विस्तृत होती जा रही है, अतः विभिन्न कार्यों के लिए विशिष्टीकृत लोगों की आवश्यकता अनुभव की जाने लगी है, जो विशेष लोग हैं। निर्देशन सेवाओं का संगठन इस प्रकार किया जाना चाहिए कि सभी निर्देशन कार्यकर्ताओं के प्रयत्नों में सामंजस्य स्थापित किया जा सके। प्रत्येक कार्यकर्ता अपनी योग्यता के अनुसार योगदान करे और सभी कार्यकर्ता अपने प्रयत्नों को समन्वित दिशा में ले जाएं। इसके लिए इन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। पहली निर्देशन सेवाओं का संगठन तर्कसंगत आधार पर किया जाना चाहिए। दूसरा यह है कि विशिष्ट योग्यताओं के अनुरूप अलग-अलग कार्यकर्ताओं को अलग-अलग भूमिकाएं सौंपी जानी चाहिए और निर्देशन सेवाओं से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से संबद्ध सभी व्यक्ति पूरे दिल से एक दूसरे का सहयोग करें। जैसा मैंने शुरुआत में कहा था कि सभी एक दूसरे के आचारों विचारों को, अ, जो है स्वीकृति दें और एक दूसरे का सहयोग करें। निर्देशन कार्यकर्ता, कार्यकर्ताओं को आवश्यक गोपनीयता बनाए रख करके नैतिक आचरण संहिता का पालन करना चाहिए। ठीक है भाई, इसमें क्या है कि अगर परामर्शदाता इसका पालन नहीं करता है तो वो विद्यार्थी का विश्वास खो बैठेगा। भाई आप गाइडेंस दे रहे हैं बच्चे को, ठीक है, गाइडेंस में क्या होता है कि जो सामने वाला है वो अपने विचार भी, अपनी बातें भी आप तक पहुंचाता है, कुछ गोपनीय आप बातें आपको बता देता है, तो आपका भी फर्ज बनता है कि उसकी गोपनीयता को आप बनाए रखें और नैतिक आचरण संहिता का पालन करें। यदि आप उसके रहस्यों को उजागर कर देंगे, दूसरों को बता देंगे, तो उसका विश्वास आप पर से उठ जाएगा, प्लस आपकी कम्युनिटी के जितने लोगों के निर्देशन वाले उन सबसे उठ जाएगा, फिर वो दोबारा ऐसी बात आपको बताएगा नहीं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। निर्देशन सेवा पर्याप्त आंकड़ों के वस्तुगत अध्ययन और पर्याप्त विश्लेषण पर आधारित होनी चाहिए। देखिए आजकल पर्याप्त आंकड़ों पर निर्देशन कार्यक्रम चलता है। बिना गहराई से अध्ययन किए हुए कोई परामर्शदाता अपना काम करता है तो ऐसी स्थिति में विद्यार्थी या प्रार्थी को ही हानि होने का भय रहता है। इसलिए आपके पास पर्याप्त आंकड़े, फुल डाटा होना चाहिए। शैक्षिक, व्यावसायिक और निजी किसी भी क्षेत्र में निर्देशन की सफलता के लिए जो निर्देशक है उसके पास विभिन्न निर्देशन संस्थाओं, व्यावसायिक सूचना प्राप्ति के जो सूत्र हैं तथा व्यक्ति को रोजगार प्रदान करने में सहायता करने वाली संस्थाओं के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। अगला है निर्देशन व्यवस्था में समाज और व्यक्ति की आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन किए जा सकने के लिए कुछ लचीलापन होना चाहिए। आपका जो गाइडेंस हो वो इस तरीके का होना चाहिए कि उसमें आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन भी किया जा सके। ठीक है, निर्देशन जो है वो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, कभी भी रुकती नहीं है। ओके, तो ये हमारे जो, ये जो क्वेश्चन था हमारा, ये हमसे क्या पूछ रहा था, निर्देशन के सिद्धांत, जिसमें हमने समझा समझा कि निर्देशन का जो सिद्धांत है वो व्यक्तिगत भिन्नता को ध्यान में रख करके दिया जाना चाहिए और सभी व्यक्तियों को लगभग औसत मानना चाहिए। अगर कुछ विशेष व्यक्ति हैं जैसे प्रतिभाशाली, मंदबुद्धि है ना, अंधे बहरे, तो ऐसे लोगों को कुछ विशेष निर्देशन दिया जा सकता है। निर्देशन के लिए वेल ट्रेंड व्यक्ति ही चाहिए, वही लोग अच्छा निर्देशन दे सकते हैं। निर्देशन देते समय आप जो है बालक के सर्वांगीण विकास पर ध्यान देंगे और निर्देशन व्यक्ति को अपनी समस्याओं में स्वयं, यानी कि इस तरीके से आप बच्चे को गाइड करें कि फ्यूचर में अगर उसी से रिलेटेड उसको प्रॉब्लम आती है तो अपना गाइडेंस खुद कर सके और उसके महत्व, जो सामने वाला है उसका भी महत्व है, इंपॉर्टेंस है, प्रतिष्ठा है, उसको आप ध्यान में रखेंगे। और निर्देशन देते समय आप उसके संपूर्ण व्यक्तित्व पर फोकस रखें रखेंगे, किसी एक क्षेत्र पर नहीं। फिर है कि इसमें जितने भी कार्यकर्ता हैं निर्देशन वाले, उनके बीच में जो है सामंजस्य होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा सिद्धांत कि निर्देशन कार्यकर्ताओं को गोपनीयता बना करके रखनी चाहिए। जो सामने वाला अपने कुछ रहस्य आप तक शेयर कर रहा है, ठीक है, उसके बारे में जानकारी चाहिए उसको, तो उसके रहस्यों को आप बचा करके रखेंगे, ठीक है। निर्देशन सेवा तो जो देने गया है उसको शिक्षा के क्षेत्र में, व्यवसाय के क्षेत्र में तथा दूसरे जो रोजगार के क्षेत्र हैं उनसे संबंधित सभी आंकड़े उसके पास होने चाहिए, इन्फॉर्मेशन पूरी होनी चाहिए। ये एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, कभी भी रुकती नहीं है। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा है, निर्देशन की क्या आवश्यकता है भैया, क्यों जरूरी है निर्देशन? क्वेश्चन 2023 में पूछा गया है। निर्देशन की आवश्यकता से आप क्या समझते हैं? शैक्षिक और सामाजिक दृष्टिकोण से निर्देशन की आवश्यकता क्या है? शैक्षिक पहले हम समाज के पॉइंट ऑफ व्यू से समझेंगे, फिर हम सॉरी पहले शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से समझेंगे, फिर समाज के पॉइंट ऑफ व्यू से गाइडेंस की क्या आवश्यकता है। आधुनिक समय में मानव जीवन में बड़ी तेजी से परिवर्तन हो रहे हैं, बहुत तेज रैपिड तरीके से बहुत तेज चेंजेस आ रहे हैं। आज के बदलते हुए युग के परिणामस्वरूप जीवन के मूल्यों, मापदंडों, आवश्यकताओं आदि में तीव्रता से परिवर्तन होते नजर आ रहे हैं। हमारे जीवन के मूल्यों में भी परिवर्तन हो रहे हैं, बाकी तो चीजें छोड़ ही दो, आवश्यकताएं तो हमारी बढ़ती जा रही है दिन पर दिन। आज के वैज्ञानिकता के इस युग में हमें सभी पुरानी विचारधाराएं पिछड़ती हुई दिखाई दे रही हैं। पुरानी जो विचारधाराएं हैं, जो सभ्यता, जो संस्कृति है, उसको भी लोग पीछे छोड़ रहे हैं, भूल रहे हैं। बाहर मतलब क्या कहें, मतलब संस्कृति तो गायब ही होती जा रही है। आज के इस युग में व्यक्तिगत, सामाजिक, शैक्षिक, व्यावसायिक सभी क्षेत्रों में समस्याएं ही समस्याएं दिखाई दे रही हैं। इन तेजी से होते परिवर्तनों के फलस्वरूप हम अपने शैक्षिक व्यवहार यानी शिक्षा से संबंधित जो व्यवहार एवं जीवन के उद्देश्यों को निश्चित करने में कठिनाई का अनुभव कर रहे हैं, ठीक है, और इसी कारण से निर्देशन की आवश्यकता भी बढ़ती जा रही है। भाई जब हमें कठिनाइयां बढ़ रही हैं तो गाइडेंस भी चाहिए। निर्देशन की आवश्यकता के महत्व को समझ कुप्पुस्वामी कहते हैं कि निर्देशन की आवश्यकता सभी युगों में रही है, कोई भी युग हो गाइडेंस तो चाहिए चाहिए, परंतु आज इस देश यानी कि भारत में जो दशाएं देखने को मिल रही हैं उन्होंने इस आवश्यकता को और भी ज़्यादा जरूरी बना दिया है।
अगर मैं बात करूं शैक्षिक दृष्टिकोण से निर्देशन की क्या आवश्यकता है, तो इसमें आवश्यकता यह है भैया कि पाठ्य विषयों का चयन करने के लिए जब बच्चा पढ़ रहा होता है तो मान लीजिए कक्षा आठ तक तो वो पढ़ता चलाया नॉर्मली, अब कक्षा नौ में जब वो आया तो उसको ज़रूरत पड़ी किसकी, कि वो कौन सा सब्जेक्ट चुने, वो कॉमर्स से पढ़ाई करे, वो मैथ्स से पढ़ाई करे, या उसको बायोलॉजी में आगे कुछ करना है, ठीक है, किस फील्ड में जाए, तो यहाँ पे उसको सही डायरेक्शन चाहिए। या मान लीजिए उसने मैथ्स से ट्वेल्थ कर लिया, अब उसको आगे ग्रेजुएशन में बीएससी जो करनी है वो किस सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन वो करे, ठीक है। मान लीजिए उसको इंजीनियर बनना है, या अगर वो यहाँ से इंजीनियर नहीं बनना चाह रहा है, उसका मूड चेंज हो गया कि अब वो जो है डॉक्टरी फील्ड में जाना चाहता है या लॉयर फील्ड में जाना चाहता है, ठीक है, तो उसके हिसाब से उसको प्रॉपर सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। इस संबंध में उसको अच्छे गाइडेंस की ज़रूरत होती है कि उसको कोई सही मार्गदर्शक, मार्गदर्शन देने वाला मिल जाए, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे अगर बच्चों जो B.Ed के बच्चे हैं, इनका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन टीजीटी पीजीटी में नहीं बन, बनता है, ठीक है, बहुत सारे बच्चों का नहीं बनता है। मान लीजिए उन्होंने ग्रेजुएशन कुछ और सब्जेक्ट से किया है, ठीक है, ट्वेल्थ में सब्जेक्ट्स के पास कुछ और हैं, अब वो यहाँ पे आके फंस जाता है कि हमारा तो कॉम्बिनेशन ही नहीं बन रहा है, अब हम क्या करें। तो वहाँ पे उनको कोई सही गाइड करने वाला नहीं मिला। अगर मिल गया होता तो बता देता कि अगर ये सब्जेक्ट चुनोगे तो मेरे पास पिछले ये सब्जेक्ट रहे हैं तो आपको टीजीटी में आगे दिक्कत होगी, पीजीटी में दिक्कत होगी, तो वो वैसा बेचारा नहीं चुनते, ये दिक्कत रहती है। फिर है शिक्षा, शैक्षिक दृष्टिकोण से निर्देशन क्या हो सकता है अनुशासनहीनता की समस्या को दूर करने के लिए। देखिए आजकल शिक्षा जगत के विभिन्न स्तरों पर अनुशासनहीनता की समस्या तेजी से बढ़ रही है, भाई डिसिप्लिन देखने को नहीं मिल रहा है। हर दिन तोड़फोड़, हड़ताल, ये सब चीज़ें तो आम हो गई है। विद्यार्थियों में तेजी से बढ़ती हुई अनुशासनहीनता का कारण है वर्तमान शिक्षा विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को संतुष्ट करने में असफल रही है। जो करंट एजुकेशन है वो विद्यार्थियों की जो आवश्यकताएं हैं उनको पूरा नहीं कर पा रही है, उनको सेटिस्फाई नहीं कर पा रही है, इस वजह से बच्चे डिसिप्लिन नहीं है। इस बढ़ती हुई अनुशासनहीनता की समस्या को निर्देशन की सहायता से दूर किया जा सकता है। विद्यार्थियों की संख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है, तो इसके लिए भी शैक्षिक निर्देशन जरूरी है। वर्तमान समय में शिक्षा के सभी स्तरों पर छात्रों की निरंतर वृद्धि को देखने में ध्यान में रखते हुए एवं सामाजिक आवश्यकताओं के अनुसार उनकी शिक्षा व्यवस्था को सुव्यवस्थित करने में निर्देशन एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। अपव्यय एवं अवरोधन की समस्या को हल करने के लिए देखिए, वर्तमान शिक्षा जगत में अपव्यय और अवरोधन ये जो समस्याएं बढ़ रही हैं, इस समस्या को दूर करने के लिए भारत सरकार भी भरसक भरसक प्रयत्न कर रही है। प्रत्येक वर्ष लाखों विद्यार्थी बीच में ही स्कूल छोड़ देते हैं।
बीच में ही स्कूल छोड़ देते हैं, वार्षिक परीक्षाओं में असफल हो जाते हैं। इस अपव्यय और अवरोधन की समस्या को भी उचित निर्देशन की आवश्यकता है और इसकी तह तक जाना जरूरी है कि आखिर बच्चे बीच में विद्यालय क्यों छोड़ रहे हैं। शिक्षा के क्षेत्र में विविधता आ गई है, न जाने कितने सब्जेक्ट हो गए हैं, कितने व्यवसाय हो गए हैं, बच्चा जाए तो किस फील्ड में जाए, इसकी वजह से उनको सही गाइडेंस की ज़रूरत है। पिछड़े हुए बालकों और प्रतिभाशाली बालकों के लिए निर्देशन के लिए, जो बालक प्रतिभाशाली है वो तो गॉड गिफ्टेड है ही, वो तो प्रतिभाशाली है ही, तो उसके हिसाब से वो उसको गाइडेंस चाहिए। जो बालक पिछड़ा हुआ है वो कैसे एवरेज हो पाए या कैसे वो अच्छा बन पाए, कैसे फ्यूचर में कुछ कर पाए, इसके लिए उसको गाइडेंस चाहिए। आगे बढ़ते अगला है व्यवसाय के ज्ञान के लिए गाइडेंस चाहिए। भाई मैंने फिर पहले ही कहा, देखिए व्यवसायों की जटिलता के कारण व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकता है। हमारे दूसरे आ, हमारे देश में बेरोजगारी निरंतर तीव्र गति से बढ़ रही है, जिसके मुख्य कारण बालकों द्वारा उचित पाठ्यक्रमों का चुनाव न कर पाना, सही सिलेबस पहले नहीं चूज करते, सही सब्जेक्ट चूज नहीं करते, ठीक है, और फिर वो बेरोजगार हो जाते हैं। बिना सोचे समझे उच्च शिक्षा प्राप्त करते रहना और विभिन्न व्यवसाय, भाई बीए कर लो, एमए कर लो, ये कर लो, वो कर लो, है ना, इस पढ़ते तो हो लेकिन उसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपका होना चाहिए। विभिन्न व्यवसायों के संबंध में जानकारी नहीं होती है। इन सभी समस्याओं को निर्देशन की सहायता से दूर किया जा सकता है। प्रतिभाशाली बालकों के लिए निर्देशन की आवश्यकता है। देखिए हर श्रेणी में कुछ ऐसे बालक होते हैं जो बड़े प्रतिभावान होते हैं, है ना, गॉड गिफ्टेड जिनको कहते हैं। सामान्य पाठ्यक्रम उन बालकों को संतुष्ट नहीं कर पाता, उनके लिए कुछ अच्छा सिलेबस होना चाहिए। जनरल जो है उनको सेटिस्फाई नहीं कर पाता, उनको उतना पता रहता है। ऐसे बालकों के लिए शिक्षा की विशेष व्यवस्था की जानी चाहिए ताकि वो उनकी प्रखर बुद्धि के अकॉर्डिंग हो। कभी-कभी प्रतिभाशाली बालक कुछ समस्याओं के शिकार भी हो जाते हैं और उनकी उपलब्धि सामान्य से कम रहती है। ऐसी स्थिति में उनके लिए निर्देशन की सेवा बहुत ज़रूरी है। तो ये जो सिद्धांत थे, ये जो आवश्यकता हमने समझी, इस शिक्षा के दृष्टिकोण से जो आवश्यकता होती है उसको हमने समझा। अब हम बात करेंगे सामाजिक दृष्टिकोण से निर्देशन की आवश्यकता है, समाज के पॉइंट ऑफ व्यू से। समाज की सुरक्षा और प्रगति के लिए प्रत्येक व्यक्ति को अपना योगदान करना है कि समाज की सुरक्षा बनी रहे, समाज हमारा प्रगतिशील रहे, ठीक है। प्रत्येक व्यक्ति को इस प्रकार प्रशिक्षित किया जाए कि वह एक योग्य और क्रियाशील नागरिक बन पाए। इस बदलते हुए सामाजिक परिवेश में व्यक्ति के विकास को सही दिशा देने में निर्देशन का महत्वपूर्ण स्थान है। स्त्रियों के नौकरियों में समायोजन करने के लिए जो है गाइडेंस बहुत ज़रूरी है। आजकल स्त्रियां विभिन्न प्रकार की नौकरियों में प्रवेश कर रही हैं, बहुत सारी नौकरियां हैं जो लेडीज़ कर रही हैं, जिसके कारण उनकी सामाजिक और पारिवारिक स्थिति में गहरा बदलाव भी आया। भाई जब लेडीज़ नौकरी कर रही है तो जाहिर सी बात है सामाजिक पारिवारिक स्थिति में थोड़ा बहुत चेंजेस तो आना ही है। उनके बच्चों को माँ के प्यार और देखभाल से वंचित रहना पड़ता है, ठीक है। इसी कारण उनकी पारिवारिक स्थिति को मजबूत बनाने के लिए गाइडेंस की ज़रूरत होती है।
अवकाश का सदुपयोग करने के लिए जो गृहिणियां हैं उनके पास, जो घर का काम करती हैं उनके पास भी समय बच जाता है, जो रिटायर हो जाते हैं उनके पास भी समय बच जाता है, बालक जो हैं पढ़ रहे हैं, छुट्टी के बाद उनके पास समय खाली रह जाता है, तो वो अपने समय को कैसे यूज़ करें, इसके लिए गाइडेंस की ज़रूरत है। नगरीकरण की समस्या को नियंत्रित करने के लिए आज औद्योगिकरण और बदलती हुई सामाजिक परिस्थितियों के कारण अधिकांश लोग नगरों में जाकर के रहने लगे हैं, जिसके कारण गाँवों की अपेक्षाकृत शहरों की जो आबादी है वो बढ़ रही है। नगरीकरण की समस्या को नियंत्रित करने में निर्देशन सेवा सहायक सिद्ध होती है। सामाजिक, नैतिक और धार्मिक मूल्यों में परिवर्तन के कारण आ, सही गाइडेंस की ज़रूरत है। आज हमारे सामाजिक, नैतिक और जो धार्मिक मूल्य हैं उनमें बहुत तेज़ी से बदलाव आ रहा है, हमारी सभ्यता संस्कृति में बदलाव आ रहा है, तो उसको जो है कैसे स्थिर रखा जाए और जो हमारी संस्कृति है वो बची रहे, और इसीलिए निर्देशन की ज़रूरत है। घर एवं परिवार की बदलती हुई परिस्थितियों के कारण घर परिवार में कलह मचा हुआ है। पहले जो भाईचारे की भावना थी वो खत्म नजर खत्म होती नजर आ रही थी। पहले जो पड़ोसी हुआ करते थे वो भी परिवार का हिस्सा हुआ करते थे, और आज जो परिवार है उस वही पड़ोसी हो गए हैं, परिवार के लोग ही पड़ोसी हो गए हैं। तो बहुत गंभीर समस्या है, इसके लिए निर्देशन की आवश्यकता है। पारिवारिक और सामाजिक तनाव को दूर करने के लिए परिवार परिवार में जो है एक दूसरे खोपड़ी फोड़ दी जाती है, लड़ाई हो जाती है, सामाजिक तनाव रहता है समाज के बीच में, समाज समाज के लोगों के साथ मधुर संबंध नहीं रहते, तो ठीक है, इसके लिए निर्देशन की आवश्यकता है। श्रम एवं उद्योग की परिवर्तित दशाएं, जो श्रम है, जो उद्योग हो रहे हैं, उनकी दशाएं लगातार बदलती नजर आ रही हैं। पहले लोग परंपरागत व्यवसायों को अपना लेते थे, पर अब व्यवसायों की संख्या और विविधता दिनों दिन बढ़ती जा रही है। व्यवसायों में विशिष्टीकरण विशेष रूप से हो रहा है। विभिन्न व्यवसायों में कार्यप्रणाली विभिन्न प्रकार की होती है। प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक प्रणाली के अकॉर्डिंग काम नहीं कर सकता, इसलिए निर्देशन के द्वारा ही उपयुक्त प्रणाली का चयन पॉसिबल है। उचित नियोजन की आवश्यकता, अगर एक व्यक्ति को अपनी क्षमताओं एवं योग्यताओं के अनुसार काम मिलता है, जितनी उसकी योग्यता है, जितनी क्षमता है, उसके हिसाब से अगर उसको काम मिलता है तो वो काम से सेटिस्फाई भी होता है। इससे व्यक्ति की कार्यकुशलता भी बढ़ जाती है। तो इसके लिए जो है निर्देशन जरूरी है। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हुआ। इसमें हमने शिक्षा से संबंधित जो निर्देशन चाहिए वो समझ लिया, समाज से संबंधित हमको जो निर्देशन चाहिए वो भी हमने समझ लिया। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि निर्देशन की प्रकृति का उल्लेख कीजिए, यानी कि what is the nature of guidance. Question 2023 में पूछा गया है, 2019 में पूछा गया है। प्रकृति में यह है कि निर्देशन एक सतत प्रक्रिया है, यानी कि लगातार चलने वाली प्रक्रिया है जो कभी भी समाप्त नहीं होती है। इस प्रक्रिया में व्यक्ति स्वयं को समझता है, अपनी शक्ति, अपनी क्षमता को जानता है, अपनी स्वयं की समस्या को हल करने में वो इनका पूर्ण उपयोग भी करता है, इसलिए हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है। क्षमताओं का विकास, कहने का मतलब है निर्देशन में व्यक्ति की स्वयं की क्षमताओं का विकास किया जाता है कि उसके अंदर कितनी क्षमता है, उसको डेवलप करने का काम किया जाता है। अगर हम किसी को गाइड गाइडेंस दे रहे हैं, इसका मतलब ये तो है नहीं कि हम उसको हाथ पकड़ के लिए जा रहे हैं कि भैया देखो ऐसा ये मंजिल है, यहाँ तक चलो, हम तुम्हारी उंगली पकड़ के लिए जा रहे हैं। नहीं, उसकी जो है क्षमता यहाँ तक जाने की है, लेकिन वो जा नहीं पा रहा है। तो हमने क्या किया, उसकी जो क्षमता है उसको और डेवलप कर दिया, बढ़ा दिया, अब वो जा सकता है। ओके, ये काम किया जाता है। प्रशिक्षण आवश्यक है। निर्देशन सामान्य व्यक्तियों का काम नहीं है कि कोई भी मुंह उठा के जाके जो है गाइडेंस देने लग जाएगा। निर्देशन की प्रक्रिया में व्यक्ति को विभिन्न प्रकार की तकनीकों का, स्किल्स का प्रयोग करना होता है जो आम व्यक्तियों के लिए संभव नहीं है। अतः इस प्रकार के कार्य हेतु वेल ट्रेंड और मनोवैज्ञानिक कुशल परामर्शदाताओं की आवश्यकता होती है। इसीलिए निर्देशन की प्रक्रिया में प्रशिक्षण भी आवश्यक है। समायोजन में सहायक होता है। आजकल हम लोग अपने समाज, घर, परिवार, विद्यालय में समायोजन नहीं कर पाते, एडजस्ट नहीं कर पाते, उसके लिए ज़रूरी है। निर्देशन एक शैक्षिक सेवा है। निर्देशन की प्रकृति शैक्षिक प्रकार की होती है, अतः एक प्रकार की शैक्षिक सेवा है। शिक्षा की उप प्रक्रिया है। निर्देशन शिक्षा की उप प्रक्रिया है। इसके माध्यम से शिक्षा एक इस प्रकार की प्रक्रिया के रूप में सामने आई है जिसके अंतर्गत शिक्षार्थियों का बहुमुखी और चहुमुखी विकास किया जाता है। ये एक संगठित सेवा के रूप में है। ये एक विस्तृत आधार वाली प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया का एक निश्चित उद्देश्य है और इस प्रक्रिया में एक निश्चित पाठ्यक्रम का प्रयोग भी किया जाता है। इसमें लचीलेपन का गुण भी होता है जिसके द्वारा इसमें उद्देश्य के अनुरूप परिवर्तन भी किए जाते हैं। इन गुणों को देखते हुए हम कह सकते हैं कि निर्देशन जो है वो एक संगठित प्रक्रिया है। निर्देशन अनुदेशन से अलग है। देखिए, अनुदेशन अलग होता है, निर्देशन अलग होता है। अनुदेशन का संबंध शिक्षार्थी के विषय में एकाधिकार और निर्धारित कौशल को प्राप्त करने में सहायता देना है, जबकि दूसरी ओर जो निर्देशन का संबंध है ये अनुदेशन के अतिरिक्त जो अन्य क्षेत्र हैं उनमें विद्यार्थियों की सभी आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए होता है। ये एक विशिष्टीकृत और सामान्यीकृत सेवा है। निर्देशन अपने आप में एक विशिष्टीकृत और सामान्यीकृत सेवा है। निर्देशन की प्रक्रिया में अध्यापक, माँ-बाप, परामर्शदाता तीनों की अहम भूमिका होती है। साथ ही इसमें भी वेल ट्रेंड स्टाफ की जरूरत होती है। प्रशिक्षित स्टाफ के लोग किसी भी समस्या का समाधान अपने प्रशिक्षण के माध्यम से कर दे कर सकते हैं। निर्देशन सभी के लिए, चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, ठीक है, व्यवसाय में हो, शिक्षा में हो, रोजगार में हो, कहीं भी हो, सबके लिए गाइडेंस की जरूरत पड़ती है। तो ये निर्देशन और निर्देशन की क्या थी प्रकृति थी जिसको हमने समझा कि निर्देशन क्या होता है। और आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, शैक्षिक और व्यावसायिक निर्देशन में क्या अंतर है, क्वेश्चन 2023 का है। ठीक है, शैक्षिक और व्यावसायिक निर्देशन के बीच बहुत गहरा संबंध है। शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति को आजीविका कमाने के योग्य बनाना है कि व्यक्ति आजीविका कमा सके, दो रोटी कमा के आराम से खा सके। व्यावसायिक निर्देशन का आधार शैक्षिक उपलब्धि है। ओके, और शिक्षा शास्त्री दोनों के रूप में कोई अंतर नहीं मानते, फिर भी अगर बहुत सूक्ष्म दृष्टि से देखें तो दोनों में डिफरेंस तो है। ठीक है, आप चलिए इसको समझते हैं।
शैक्षिक और व्यावसायिक। शैक्षिक निर्देशन में छात्रों को विभिन्न शैक्षिक विषयों और संस्थाओं के बारे में जानकारी प्रदान की जाती है। संस्थाओं का मतलब कौन सा स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूशन अच्छा है जहाँ पे तुम बढ़िया पढ़ाई कर सकते हो। व्यावसायिक निर्देशन में अलग-अलग प्रकार के जो व्यवसाय हैं और जो व्यावसायिक संस्थाएं हैं उनके बारे में जानकारी दी जाती है। शैक्षिक निर्देशन में छात्रों की बौद्धिक विकास पर अधिक जोर दिया जाता है और यहाँ पे व्यवहारिक पक्ष पर अधिक जोर दिया जाता है। छात्रों की व्यक्तिगत भिन्नता, भाई हर बालक एक दूसरे से अलग है। शैक्षिक अवसरों की विविधता में संतुलन रखा जाता है। यहाँ पे व्यावसायिक विकास पर जोर दिया जाता है। शैक्षिक निर्देशन में पाठ्यक्रम के बारे में जानकारी दी जाती है कि जो आपका सिलेबस है वो किस तरीके का है, है ना। व्यावसायिक निर्देशन में व्यवसाय से संबंधित जानकारी दी जाती है। शैक्षिक निर्देशन उपयुक्त पाठ्यक्रम को चुनने में हेल्प करता है कि आप सही सब्जेक्ट का सही सब्जेक्ट को चुन करके आगे सही व्यवसाय कर सकें। व्यावसायिक निर्देशन उपयुक्त व्यवसाय को चुनने में सहायता प्रदान करता है कि जो सही व्यवसाय है उसको आप चुन पाए। शैक्षिक निर्देशन में अन्य विधियों के साथ निबंधात्मक परीक्षा प्रणाली ही उपयुक्त होती है। इसमें जो है मानकीकृत परीक्षा प्रणाली पर आधारित होता है। शैक्षिक निर्देशन का प्राथमिक और माध्यमिक स्तर विशेष महत्व होता है। व्यावसायिक निर्देशन उच्च माध्यमिक स्तर पर अधिक महत्वपूर्ण होता है। शैक्षिक निर्देशन सामान्य अध्यापकों के सहयोग में भी सफल हो सकता है। व्यावसायिक निर्देशन के लिए विशिष्ट प्रशिक्षित और अनुभवी व्यक्तियों का योगदान आवश्यक होता है, क्योंकि इसमें व्यवसाय से संबंधित जानकारी होती है और व्यवसाय के बहुत सारे लाभ तथा हानियाँ भी होती है। कौन सा व्यवसाय किस जगह सफल होगा, ठीक है, ये उसकी एक विशेष जगह भी होती है। तो हर जगह हर व्यवसाय सफल नहीं हो सकता, इसके लिए जानकारी जरूरी है। तो प्यारे दोस्तों, ये हमारे पाँच क्वेश्चन थे, ठीक है, जिसको हमने बहुत आराम से बहुत अच्छे से समझने का प्रयास किया है, इसलिए क्लास लंबी हो गई, ठीक है। क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा, एंड जो हमारे कंप्लीट नोट्स हैं वो लेने के लिए आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.